Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए methi masala puri. जी हाँ फ्रेंड्स, methi masala puri बहुत ही इजी और झटपट से बन के तैयार करी है हमने आपके लिए। देखें किस तरह से। यहाँ पे हमने भाजी ली है मेथी की, जो कि एक गट्टी है, जिसे हमने तोड़ के और धो के साफ़ करके रखी है। और यहाँ पे हम एक तसले में लेंगे दो कप आटा और एक कप लेंगे हम बेसन। यहाँ पे आप आटे की जगह आप मैदे का भी यूज़ कर सकते हैं, पर हम हेल्दी बना रहे हैं तो आटा ही लिया है हमने। और एक टीस्पून लेंगे रेड मिर्च पाउडर और स्वाद अनुसार लेंगे नमक और एक टीस्पून लेंगे ज़ीरा और एक टीस्पून ही लेंगे हम अजवाइन। और ये हरी मिर्चें हैं, चार से पाँच हरी मिर्चें हैं, दो कुछ कलियाँ लहसुन की हैं जिसे हमने क्रश कर लिया है, वो भी हम इसमें डाल देंगे। और यहाँ पे हल्दी लिया हमने क्वार्टर टीस्पून और टू टेबल स्पून ले लेंगे हमें ऑयल। और बस अब हम इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे और साथ में डाल देंगे हम अपनी धुली हुई मेथी की भाजी। जी हाँ फ्रेंड्स, यहाँ हम भाजी दो कप ले लेंगे, क्योंकि इसलिए भाजी हमें दो कप अपने आप को मिक्स करने के बाद आप एडजस्ट कर सकते हैं कि भाजी और लगेगी या नहीं लगेगी। मैंने तो दो कप भाजी ली है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग भी कम भाजी भाजी को कम ज़्यादा कर सकते हैं। तो अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे गूंद गूंद लेंगे आटे को पूरियों का। जैसा कि हम पूरी का आटा लेते हैं इसी तरह से हम आटा गूंद लेंगे। ये देखिए हमारा बढ़िया सा आटा गूंद चुका है और अच्छा मसालेदार सा आटा दिख भी रहा होगा आपको। तो फ्रेंड्स हमारा आटा तो गूंद चुका है, हम इसे थोड़ी देर 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट करने रख देते हैं। जब इसका रेस्ट हो जाएगा तो हम इसकी पूरियाँ तैयार करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमारा रेस्ट ले लिया है आटे ने, तो हम पूरी बनाते हैं। तो यहाँ हमने लोइयाँ छोटी छोटी तोड़ ली हैं, अब हम इनकी गोलियाँ बना लेते हैं। और यहाँ पे हम सारी इकट्ठा जितनी एक बार में पूरी बनाना है उतनी हमने लोइयाँ लेनी है। आप यहाँ पे मैं पलेथन में आटे का यूज़ कर रही हूँ, अगर आप चाहें तो यहाँ तेल भी लगा सकते हैं इस जगह पे। तो फ्रेंड्स हमारी पूरी बेलना चालू हो गई है, तो हम पूरी बेल लेते हैं। यहाँ पे हमारी पूरी की जो गोलाई है वो भाजी की वजह से गोल नहीं आई है। तो फ्रेंड्स हमारी डिज़ाइनर पूरी ही सही। तो चलिए एक एक करके हम एक के बाद एक सारी पूरियाँ बेल लेते हैं।
ओके फिर मैंने सोचा करूँगी तो मैंने कहा यार अब इसलिए
तो यहाँ पे हमारी पूरियाँ बिल चुकी हैं तो हमने कढ़ाई में तेल गरम करने रख देते हैं।
Just a minute let me
तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा तेल गरम भी हो चुका है तो हम अपनी एक एक करके पूरी सेफ्टी के साथ डालते जाएँगे और एक एक पूरी को फ्राई करके निकालते जाएँगे। देखिए एक साइड से ये सिक चुकी है, बहुत ही अच्छा कलर आया है इसका, तो हमें कुछ ऐसा ही चाहिए था।
focus my honey. Whatever that person speaking, you're taking
तो अगले साइड से भी जब हमारी सिक जाती है तो हम इसे निकाल लेंगे तेल निथारते हुए और इसी तरह से हम बाकी की सारी पूरियाँ भी तल लेंगे। तो चलिए अगली पूरी भी हम डाल देते हैं अपनी कढ़ाई में। तो फ्रेंड्स, आप देख ही सकते हैं कितना इजी है ये methi poori बनाना।
वो करनी थी ऐसा करनी।
तो यहाँ पे हमारी मेथी की पूरियाँ बन के रेडी हो चुकी हैं और फटाफट से झटपट से इजीली बन चुकी हैं। तो फ्रेंड्स, इन्हें बनाना बहुत ज़्यादा ही आसान है और आपने देखा है ना, झटपट से हमारी पूरियाँ बन के रेडी हो चुकी हैं। तो बस हम इसे एक के बाद ऐसे ही तल के फ़ौरन कढ़ाई में से निकालते जाएँगे और गरम गरम पूरियों को फिर हम enjoy करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये हमारी अगली पूरी भी हो गई। तो यहाँ पे हमने अपनी सारी पूरियाँ तल ली हैं फ्रेंड्स और हमने इसके साथ रखी है हरी मिर्चों की चटनी, जो कि हरी मिर्च की चटनी बहुत ही टेस्टी लग रही थी इन पूरियों के साथ। फ्रेंड्स, आप इसे किसी, किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं और ख़ास करके ये शाम की चाय के साथ तो बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार लगती हैं। फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ आप अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इन पूरियों का मज़ा लीजिए, methi masala puri का मज़ा लीजिए और enjoy कीजिए और अपने किचन में बनाकर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी बताई हुई इसी तरीके से methi poori मसाला पसंद आती आई है या फिर मेरी जो भी रेसिपी आपको पसंद आती है तो आप मेरे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए ताकि मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आप आपको ये कैसी लगी। तो फ्रेंड्स, इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। अपना ख्याल रखिए। बाय।